जाको राखे साइयां, मार सके न कोई। इसका मतलब है कि जिसके साथ ईश्वर होता है उसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इस संसार में जो आता है उसे जाना ही होता है। यह बिल्कुल सत्य है, परंतु यह भी सत्य है जिसके सर पर ईश्वर का हाथ होता है वह भयंकर स्थिति से भी बाहर आ जाता है। आज हम इस video में ऐसी ही घटनाओं को देखेंगे जिन पर आँखों को विश्वास करना मुश्किल होगा। दोस्तों नमस्कार, fact is back आपका स्वागत करता है एक और अमेजिंग video के साथ। अगर आप एक सेकंड का महत्व नहीं समझते हैं तो इस video को देखिए। इस video को देखने के बाद पता चलेगा कि कुछ सेकंड की जल्दी या देरी आपकी जान ले सकती है। पूरा मामला है हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर के पहाड़ी घाटी का। ऐसी घाटी रास्तों में हमेशा लैंडस्लाइड होते रहते हैं। एक स्कूटी सवार आदमी जल्दी में था। वह आदमी बाकी लोगों की बातों को अनसुना करते हुए आगे की ओर बढ़ रहा था। आने जाने वाले वाहन चालकों ने यह भांप लिया था कि पहाड़ टूटेगा, इसलिए बस, ट्रक, कार सभी गाड़ियों का यातायात रोक दिया गया था। लेकिन इस आदमी को समझ नहीं आया। आदमी खुशनसीब था कि भयानक हादसे से बच निकला। जैसे ही वो घटनास्थल से गुजरा, उसके ठीक बाद कुछ ही पलों के बाद पहाड़ से चट्टानें और मलबे टूटकर गिरने लगे। कोई चमत्कार ही हुआ कि स्कूटी सवार मरते मरते बचा। नंबर दो, ट्रेन के नीचे आने से बाल बाल बचे फोटोग्राफर अंकल। दरअसल ये video एक विंटेज ट्रेन की है। इस विंटेज ट्रेन को देखने के लिए बहुत से लोग दूर दूर से आए थे। ट्रेन को खबर बनाने के लिए मीडिया भी वहाँ पहुँची थी। सब अपना कैमरा लिए तैयार थे। ट्रेन ट्रैक पर पहुँचती है, सब ट्रेन की फोटोज लेते हैं। अंकल ट्रेन को लेकर इतना उत्साहित हो जाते हैं कि कब पटरी पर पहुँच जाते हैं उन्हें खुद नहीं पता चलता। अंकल फोटोज लेने में व्यस्त थे, तभी अचानक दूसरी ओर से दूसरी ट्रेन उसी पटरी पर आ जाती है जिस पटरी से कुछ इंच की दूरी पर फोटोग्राफर अंकल खड़े थे। ट्रेन बगल से गुजरी, लेकिन अंकल को एक खरोंच तक नहीं आई। वो सही सलामत भयंकर एक्सीडेंट से बच गए। नंबर तीन, साढ़े तीन साल की बच्ची को अनियंत्रित बाइक सवार ने रौंदा। एक बच्ची जो अभी ठीक से चलना भी नहीं सीख पाई, उसके ऊपर से बाइक सवार गुजरता है। इसके बावजूद भी इस बच्ची को कुछ नुकसान नहीं होता। इंदौर की एक गली में साढ़े तीन साल की नन्ही बच्ची रोड के एक तरफ से दूसरे तरफ जा रही थी। रोड की दूसरी तरफ उसकी दादी चारपाई पर लेटी है। जैसे ही रोड के बीचों बीच पहुँचती है, तभी एक अनियंत्रित बाइक सवार तेज रफ्तार में आता है और उस पर बाइक चढ़ा देता है। बाइक का अगला पहिया बच्चे के पीठ और पैर से होकर गुजरता है। हैरान कर देने वाली बात यह है कि मासूम बच्ची खुद वहाँ से उठकर दादी के पास पहुँच जाती है। कोई अद्भुत शक्ति ही होगी जो इस बच्ची को मरने से बचा लिया। बच्ची को ज्यादा चोट नहीं आती है और इतने में बाइक सवार भी भाग निकलता है।
नंबर चार, समंदर के बीच नाव में सफ़र करना बेहद ही आनंददायक होता है। हम सब भी चाहेंगे कि नाव में बैठकर समंदर की लहरों का लुत्फ उठाएँ, लेकिन कई बार भयानक हादसे भी होते हैं जिनमें बचने की संभावना बिल्कुल नहीं होती। अठहत्तर लोगों से सवार नाव समंदर में डूबते डूबते बची। मुंबई से मांडवा जा रही नाव लोगों से भरी हुई थी। नाव के एक हिस्से में लोगों के ज़्यादा भार से एक हिस्सा पानी में डूबने लगता है। देखते ही देखते ये नाव पूरी ही पानी में डूब चुकी थी। कुछ लोग जान बचाने के लिए नाव के अगले हिस्से में आ जाते हैं, जो अभी भी पानी की सतह से ऊपर होता है। ऐन मौके पर पेट्रोलिंग पुलिस बोट और स्पीड बोट वहाँ आ जाता है। अच्छी बात यह होती है कि हादसा जट्टी के नज़दीक हुआ। जट्टी नज़दीक होने के कारण पेट्रोलिंग पुलिस बोट पहुँच पाया। अगर पहुँचने में देरी हो जाती तो सारे लोग डूबकर मर जाते। नंबर पाँच। बेस जंपिंग दुनिया के सबसे खतरनाक और रोमांचक एक्शंस में से एक है, जिसमें व्यक्ति को किसी ऊँचे भवन, एंटीना या क्लिफ के नीचे कूदना होता है। फ्री फॉल के कुछ समय बाद गिरने की चोट से बचने के लिए स्पीड कम करने के लिए पैराशूट का इस्तेमाल करते हैं। इसके कई प्रकार हैं, लेकिन अभी भी कई लोग इसमें एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। ये video नॉर्वे का है। इस video में बेस जंपर्स लॉन्चिंग की स्पीड बढ़ाने के लिए एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। चट्टान के अंतिम छोर पर बार के प्रयोग से उस पर चक्कर लगाकर लॉन्चिंग की कोशिश कर रहे हैं। अफसोस की बात तो यह है कि एक्सपेरिमेंट फेल हो जाता है। आदमी के भारी वज़न के कारण बार टूट गया और आदमी नीचे गिर गया। किस्मत अच्छी थी इस आदमी की जो एक क्लिफ के ऊपरी हिस्से से टकराता है। जो ये ना ही क्लिफ के ऊपरी हिस्से से टकराता है, ना ही नीचे के किसी चट्टान से। और तो और सही समय पर पैराशूट भी खुल गया। एक्सपेरिमेंट वाला इंसान सही सलामत ज़िंदा बच जाता है। नंबर छह। फैक्ट्री के ढहने के बाद भी सत्रह दिन तक बचने वाली लड़की। कुछ समय के लिए आप भी सोच में पड़ जाएँगे कि इतना जानलेवा हादसा कैसे ज़िंदा रह गई ये लड़की। आपका दिमाग विश्वास ही नहीं करेगा। यह हादसा 2013 में ढाका के गारमेंट्स फैक्ट्री का है। जब फैक्ट्री गिरी तो वहाँ लगभग 1100 लोग काम कर रहे थे। बिल्डिंग गिरने से वहाँ काम कर रहे सब लोग मारे गए, सिवाय एक के। ये थी 19 साल की टीनेजर लड़की रेशमा बेगम। रेशमा बेगम लगभग सत्रह दिन तक उसी बिल्डिंग के नीचे दबी रही। इतने दिनों तक वह बारिश के पानी और बाकी मरे लोगों के टिफ़िन के खाने से ज़िंदा थी। भयानक हादसे के सत्रह दिन बाद रेस्क्यू टीम द्वारा उसे निकाला गया। हॉस्पिटल में सही इलाज से वह ज़िंदा बच पाई।
नंबर सात, दुनिया का पहला व्यक्ति जो मरने के बाद फिर से ज़िंदा हो गया। बिल मॉर्गन नाम का आदमी धड़कन रुकने के कुछ देर बाद फिर से सांस लेने लगा। बिल मॉर्गन ऑस्ट्रेलिया में एक ट्रक ड्राइवर था। 1999 में इनका बहुत ही भयानक एक्सीडेंट हुआ था। ऐसा एक्सीडेंट जिसमें बचना नामुमकिन था। लेकिन बिल मॉर्गन बच गया, हॉस्पिटल में भर्ती किया गया इलाज के लिए। इलाज में दी जाने वाली दवाओं के कारण मॉर्गन को एलर्जी होने लगी। इस एलर्जी की वजह से उनके दिल की धड़कन रुक गई। पूरे चौदह मिनट तक धड़कनें रुकी रहीं, डॉक्टरों ने भी उन्हें मृत घोषित कर दिया। डॉक्टर्स ने भी उन्हें मृत घोषित कर दिया। चौदह मिनट बाद पता नहीं कौन सा चमत्कार हुआ कि मॉर्गन फिर से सांस लेने लगे और पूरी तरह ठीक भी हो गए। आप इनको दुनिया के सबसे भाग्यशाली इंसान भी बोल सकते हैं। ठीक होने के बाद ये एक लॉटरी खरीदते हैं। इस लॉटरी में सत्रह हज़ार डॉलर का इनाम भी मिला। इंटरव्यू लेने के लिए एक रिपोर्टर आया और रिपोर्टर ने मॉर्गन से फिर एक लॉटरी खरीदने को कहा। इस बार मॉर्गन को लॉटरी से पूरे ढाई लाख डॉलर मिले। मॉर्गन का जीवन तो जादुई कहानी जैसा लगता है। नंबर आठ। अगर सबसे खुशनसीब लोगों के बारे में बात की जाए तो जूलियन कोएब का नाम पहला होगा। 1971 में क्रिसमस की रात जूलियन कोएब अपने मदर के साथ प्लेन में कैरेबियन रेन फॉरेस्ट के ऊपर सफ़र कर रही थी। मौसम खराब होने के कारण आसमान में बिजलियाँ कड़क रही थीं। अचानक बिजली गिरने के कारण प्लेन लड़खड़ा गया और घने जंगल में क्रैश हो गया। सब के सब प्लेन पैसेंजर्स क्रैश में मारे गए। जूलियन ही एकमात्र थी जो प्लेन क्रैश में ज़िंदा बची। हालाँकि दो दिन तक बेहोश थी, इतने भयानक हादसे में काफ़ी चोटें भी आईं और हाथ की हड्डियाँ भी टूट गई थीं। होश में आने के बाद लगभग दस दिन जूलियन जंगल में ही भटकती रही। दस दिन बाद रेस्क्यू वालों ने जूलियन को खोज लिया और वो बच गई। नंबर नौ, तेंदुए के गिरफ्त से बचे दो लोग। वीडियो मध्य प्रदेश के इंदौर शहर का है। एक तेंदुआ खाना और पानी की तलाश में शहर आ पहुँचा। पहली बार तेंदुए को एक बच्चे ने देखा। इसकी सूचना नजदीकी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को दी गई। पहले दिन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वालों ने रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया, लेकिन पकड़ने में असफल रहे। इसी क्रम में तेंदुआ एक घर में घुस गया। पकड़ने के लिए घर के दरवाजे में जाल बिछाया गया। तेंदुआ ऊँची छलांग मारते हुए एक आदमी को दबोच लेता है। किसी तरह बाकी लोग उसे बचा लेते हैं, लेकिन तेंदुआ भाग जाता है। इस तरह तेंदुआ एक अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग में छुपा था। बिल्डिंग के चारों ओर नेट लगा दिया गया और एयर गन से तेंदुए को बेहोशी का इंजेक्शन दिया। इंजेक्शन के बाद भी तेंदुआ काबू में नहीं आया। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का एक कर्मचारी तेंदुए को बाहर निकालने की कोशिश कर रहा था। तेंदुआ उस पर झपट्टा मारता है और ज़मीन पर पटक देता है। कर्मचारी को बचा लिया जाता है। इस बार तेंदुआ भी पकड़ा गया।
नंबर दस, किस्मत हो तो ऐसी की मौत भी छू न पाए। इस व्यक्ति की किस्मत वाकई में बहुत शानदार है। व्यक्ति रोड पर बड़े आराम से घूम रहा होता है। सामने एक बहुत विशाल पेड़ है। अचानक विशाल पेड़ उसकी ओर गिरने लगता है। ये देख आदमी कुछ पल के लिए घबरा जाता है, लेकिन समझदारी दिखाते हुए दूसरी ओर भागा और पेड़ के नीचे दबने से बच गया। अगर ये व्यक्ति थोड़ी देर और रुक जाता तो मरना निश्चित था। उसकी किस्मत ने उसका साथ दिया और वो बच गया।